दो टॉपिक्स को कवर किया, एक इंट्रोडक्शन टू डेटा और दूसरा समराइजिंग डेटा और फिर हमने रियल डेटा लेके उस पे एक लैब की स्टेटा के थ्रू भी, आर के थ्रू भी, जमोवी के थ्रू मैं जब भी मुझे टाइम मिलता है तो मैं कर देता हूँ। पर्पज हमारा quantitative reasoning in social sciences को अंडरस्टैंड करना है। उसके लिए हमें इन्फ्रेंशियल स्टेटिस्टिक्स की ज़रूरत है, लेकिन उसका जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है वो Probability है। शायद इन इटसेल्फ Probability कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं होगी, लेकिन जो डेटा को मॉडल करना है उसके लिए ये आपको Probability के कॉन्सेप्ट्स जो है वो देखने होंगे। ये वीडियो स्लाइटली लॉन्ग हो सकती है, आप चाहें तो आप इसको जैसे जी चाहे देख लें, लेकिन कोशिश कीजिए जहां प्रोबेबिलिटीज कैलकुलेट करनी है वहां पे पॉज करें, बिफोर मैं आंसर दूं आप उसको पॉज करके खुद से कैलकुलेट करें अगर आपको इसकी प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग चाहिए तो। तो इस वक्त आज हम देखने जा रहे हैं कि Probability क्या है, डिसजॉइंट इवेंट्स क्या हैं, इंडिपेंडेंट इवेंट्स क्या हैं, कंडीशनल Probability क्या है, और इससे नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि रैंडम वेरिएबल और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रैंडम वेरिएबल क्या होती है, और कुछ शायद डिस्ट्रीब्यूशंस को देखेंगे। तो let's go, और इसी में मैं कुछ और चीजें डिस्क्राइब करने की कोशिश करता हूँ। सो Probability बेसिकली जो भी एक रैंडम प्रोसेस है उसकी आउटकम्स का हमें पता तो है, लेकिन वो आउटकम होगी क्या ये नहीं पता। यानी कि कॉइन टॉस कर रहे हैं तो मुझे पता है कि या हेड आएगा या टेल आएगी, लेकिन जब कॉइन टॉस करने से पहले जब ऊपर हवा में गया तो वो हेड आएगा या टेल आएगा ये नहीं पता। डाइस रोल करने से मैं ये तो पता है वन से लेके सिक्स तक कोई नंबर आ जाएगा, लेकिन कौन सा नंबर आएगा ये नहीं पता। अगर हम बहुत सारे वो जो है म्यूजिक गाने शफल करें और हम उस पर एक रैंडमली क्लिक कर दें, हमें ये तो पता है जो हमारे पास बीस गाने हमारे पास इसमें स्टोर्ड हैं उन्हीं में से कोई प्ले होगा, लेकिन कौन सा होगा ये नहीं पता। तो ये जो प्रोसेस है जिसमें आउटकम जो है वो रैंडम हो जाती है because of हमें जो है वो इंफॉर्मेशन नहीं होती। स्टॉक मार्केट कल ऊपर गई थी, आज नीचे जाएगी ऊपर जाएगी ये नहीं पता। रियल स्टेट प्राइसेस कल अगर ज्यादा हुई थी आज कम होंगी ज्यादा होंगी ये नहीं पता। ये पता है या ज्यादा होंगी या कम होंगी या वहीं पे स्टेबल रहेंगी। <clears throat> तो Probability ऑफ एन इवेंट जो है उसको हम डिनोट करते हैं पी ऑफ ए, और it's always between zero and one, sure event one और इम्पॉसिबल इवेंट जीरो।
फ्रीक्वेंटिस्ट इंटरप्रिटेशन ये है कि अगर हम एक कॉइन को large number of times toss करें तो Probability ऑफ हेड और Probability ऑफ टेल जो है वो मोर और लेस सेम हो जाएगी। मैं इसको थोड़ा सा आपके सामने एक्सेल से डेमोन्स्ट्रेट कर देता हूँ कि अगर ये नहीं होगा कि जब मैं दो दफा या चार दफा कॉइन टॉस करूँगा तो एग्जैक्टली टू टू होगा। मैं यहाँ पे देखता हूँ रैंड बिटवीन जीरो एंड वन, अगर जीरो आ गया तो टेल, अदरवाइज हेड। तो आप देखिए, तो ये मैंने कॉइन को टॉस कर लिया, फाइन, ये मैंने थर्टीन टाइम्स टॉस किया, चलें हम दस दफा कर देते हैं। तो ये देखिए, ये मेरे पास जो है वो एग्जैक्टली फाइव हेड्स आ गए, फाइव टेल्स आ गई। Let's do it again. तो आप देखिए तो एट हेड्स आ गए और टू टेल्स आई हैं। मींस कि दस कॉइन्स, दस दफा एक कॉइन को टॉस करेंगे तो जरूरी नहीं फाइव फाइव हो। तो फ्रीक्वेंटिस्ट ये कहते हैं कि अगर आप इसको टेन थाउजेंड टाइम्स टॉस करते तो अराउंड फिफ्टी परसेंट वंस आते और फिफ्टी परसेंट जीरोस आते। ये आपके पास जो है वो कॉन्सेप्ट है फ्रीक्वेंटिस्ट के नज़दीक। लेकिन हम इस डिबेट में नहीं पड़ेंगे क्योंकि हमारा ये पर्पस नहीं है कि फ्रीक्वेंटिस्ट और बेजियंस का। तो बेजियन का ये है कि जैसे कॉइन टॉस करने के से पहले आपकी इमेजिनेशन में था कि हेड आने के फिफ्टी परसेंट, टेल आने के फिफ्टी परसेंट, तो ये, ये एक आपकी जो सब्जेक्टिव जजमेंट है जो आपके जहन में है, तो this is subjective degree of belief जो है ये बेजियन है, इसमें हम नहीं जा रहे, you can skip it. अब मेरा आपसे सवाल है कि अगर हम एक कॉइन टॉस करें एक हजार दफा तीन हेड्स आए, सौ दफा टॉस करें तीन हेड्स आए, दस दफा टॉस करें तो तीन हेड्स आए, किस चीज की Probability बहुत कम है? यानी कि आप सरप्राइज हो जाएं अगर ऐसा हो जाए तो। सोचिए, पॉज कीजिए and then see the answer, क्योंकि थाउजेंड टाइम्स में थ्री सिर्फ हेड्स आए और बाकी सारी टेल्स आ जाएं और कॉइन फेयर हो, अनबायस्ड हो, ये रिमोट पॉसिबिलिटी थी। लॉ ऑफ लार्ज नंबर्स क्या होता है, इस पे मेरी एक छोटा सा क्लिप है, आप देख लीजिएगा, law of large numbers using Excel. तो काइंडली इस वीडियो को वॉच कीजिएगा फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। हम इस वीडियो को शॉर्ट रखने के लिए जो है क्या कर रहे हैं, हम इसको जो है वो इस वक्त इससे ज्यादा नहीं बात कर रहे। लॉ ऑफ लार्ज नंबर्स ये है कि पॉपुलेशन पैरामीटर हमने देखा था, पॉपुलेशन पैरामीटर के बारे में हमारी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये ऐसी मेजर है जो पॉपुलेशन से रिलेटेड होती है और यूजुअली ये अननोन होती है।
तो उसको हम गेस करते हैं सैंपल मेजर से। तो अगर अब आपने सैंपल साइज छोटा लिया, यानी कि आपने अगर यहाँ पे कॉइन को दस दफा सिर्फ टॉस किया है, तो आप कहेंगे कि जी ये तो जो है वो आठ आठ दफा जो है हेड आ गया, तो आप कहेंगे हेड आने की Probability 80 परसेंट है, टेल आने की Probability 20 परसेंट है। हालाँकि कॉइन फेयर था, हालाँकि पैरामीट्रिक वैल्यू 0.5 थी, 0.5 हेड आने की, 0.5 टेल आने की। तो सैंपल साइज जो जो आप इंक्रीज करते जाएँगे, आपकी जो Probability ऑफ हेड है वो 0.5 की तरफ जाती जाएगी। This is called law of large numbers. तो बाकी ये वीडियो वॉच कीजिएगा जो मैंने अभी रेफर किया, law of large numbers using Excel, Zahid Asghar, तो वहाँ से आपको ये पता चल जाएगा। सो नो क्वेश्चन is कि आपने एक कॉइन को वन टू दस दफा टॉस किया, क्या Probability है ग्यारहवीं दफा टेल आने की? क्या ये लेस देन 5.5 है, मोर देन 0.5 है, इक्वल टू 0.5? तो ये ई सोचिए, पास कीजिए, देन सी क्या रिजल्ट है, तो वो 50 परसेंट ही रहेगी। वजह यह है कि इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं, तो पहले अगर चार किसी के मेल बेबी हैं तो नेक्स्ट मेल या फीमेल के 50-50। तो ये आपके पास जो है वो लॉ ऑफ लार्ज नंबर। ये हाँ, अगर आप इसको बहुत दफा टॉस करते तो 50 परसेंट ये यानी कि 10 की बेस पे हम रिजल्ट नहीं ड्रॉ कर सकते, तो ये 50 परसेंट चांस है कि अगला भी टेल हो या हेड हो, यानी कि जो Probability होने से पहले पहले की बात है। तो ये गैम्बलर्स फैलेसी भी है कि गैम्बलर्स ये समझते हैं, जो जुआरी हैं, कि अच्छा मैं पाँच दफ़ा हारा हूँ तो अब अगली दफ़ा तो मेरे जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो वो बेचारा एक दफ़ा फिर हार जाता है। वो सात में से छः दफ़ा हारा था, वो सोचता है अच्छा आप तो मैं छः दफ़ा हारा हूँ, अगली दफ़ा मैं लक अगेन ट्राई करता हूँ। तो जहाँ चांसेस इक्वल हों वहाँ आपकी लक जब भी ट्राई करेंगे पीछे क्या हुआ है उसका लिंक नहीं होता। इसको हम शॉर्ट मेमोरी प्रोसेस भी कहते हैं टाइम सीरीज डेटा में, मैक्रो इकोनॉमिक्स में। डिसजॉइंट आउटकम्स क्या होती हैं, जो दोनों एट ए टाइम नहीं हो सकती, या आपके पास जो है कार्ड रेड आएगा या कार्ड जो है वो ब्लैक आएगा। यानी कि जब आप ताश के पत्ते देखेंगे तो या आपके पास रेड कार्ड आ जाएगा तो या वो कार्ड जो है वो सॉरी ब्लैक होगा या वो रेड होगा। ये नहीं होगा कि सेम कार्ड रेड और ब्लैक हो। तो ये बेसिकली फिफ्टी इसी तरह से कॉइन टॉस में है। नॉन डिसजॉइंट आउटकम्स क्या हैं कि जी आपके दो ए आ सकते हैं, पाँच ए आ सकते हैं, छह कोर्सेज में ए आ सकते हैं, दो बी आ सकते हैं। लुक here, again पास कीजिएगा, खुद से सोचिएगा। सवाल ये है कि जी आपने एक कार्ड रैंडमली ड्रॉ किया है, एक कार्ड आपने रैंडमली ड्रॉ किया है, क्या चांसेस हैं कि वो कार्ड रेड हो या वो जैक हो, गोला हो?
तो अब आपके पास इस चीज की Probability कैलकुलेट करनी है। सोचिए, पास कीजिए, मैं इन द मीन टाइम आपको बताता हूँ। आपको रेड कार्ड आप देखिए तो ये ब्लू सर्कल हुआ हुआ है, तो रेड कार्ड हैं 26, तो कोई एक रैंडमली कार्ड पिक हो और रेड हो तो 26 आउट ऑफ 52। जैक कितने हैं? जैक हैं 4 आउट ऑफ 52, तो जैक आने की क्या चांसेस हैं? 4 बाई 52। लेकिन एक काम हुआ है यहाँ पे, ये जो आपके पास जैक थे ना, ये डिसजॉइंट नहीं है, ये दो ऐसे जैक हैं जो कि बेसिकली आपके रेड कार्ड भी हैं और आपके जैक भी हैं। तो जब आपने फोर बी फिफ्टी टू में इनको शामिल किया और रेड में भी इनको शामिल किया तो ये डबल काउंटिंग हो गई है। तो इसको एड्रेस करने के लिए हम फिर क्या करते हैं, उसको माइनस कर दिया करते हैं। तो हम ये कहते हैं कि जैक आने के chances four by fifty two, red आने के chances twenty six by fifty two, लेकिन ये जैक को आपने दो दफा काउंट कर लिया तो इसलिए minus two by fifty two जो है इसको माइनस कर देते हैं। अब आपके पास ये वाली चीज आ गई कि जी आपके पास जो है मैरिजुआना लीगलाइज होनी चाहिए और आप क्या अपने पेरेंट्स के पॉलिटिकल व्यूज से एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं। तो आप देखिए तो पेरेंट के व्यूज से डिसएग्री करने वाले 118 लोग हैं आउट ऑफ 165। मैरिजुआना यस कहने वाले लोग 114 हैं आउट ऑफ 165, और 78 लोग हैं जो आपने इस कॉलम को यस करते हुए भी काउंट किया और इस रो को भी यस करते हुए काउंट किया, तो ये आपके पास जो है वो ये डबल काउंटिंग हो गया 78। तो इसलिए हम क्या करेंगे, 114 divided by 165 plus 118 divided by 165 minus 78, तो B seems the correct option। आप कैलकुलेट खुद से कीजिएगा। तो जनरल रूल ये है कि what is probability A occurs और बी अकर्स, यानी कि वो जैक आता है या रेड कार्ड आता है, तो इसकी Probability है कि वो जैक हो या वो रेड हो या वो दोनों हो, ठीक है। तो, तो इसकी Probability इससे कैलकुलेट होती है। इसको probability of A union B भी लिखा जाता है। Probability of A union B equal to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B। तो एंड की बात है दोनों का, और मींस के आइदर वन और अदर और बोथ। तो ये आपके पास एक Probability डिस्ट्रीब्यूशन को लिखने का तरीका क्या होता है कि इवेंट्स लिखें, आउटकम्स लिखें और उनकी प्रोबेबिलिटीज लिख दें। आप देखिए तो ये आपके पास Probability हमेशा जो है, अ, इवेंट्स जो लिस्ट किए जा रहे हैं वो डिसजॉइंट हैं, probability between 0 and 1 है और total probability must be equal to 1 है। तो अगर दो हैं तो आप देखिए तो दो में क्या होगा कि आप ये करेंगे कि जी ये मेल है, ये आपके पास पहला मेल, देन दूसरा भी मेल हो सकता है, सॉरी फॉर बीइंग इरेटिक, और या मेल है, दूसरा फीमेल है, तो या फीमेल मेल है या फीमेल फीमेल है, तो ये आपके पास one B two into one B two, one B two into one B two, ये अभी बात आ जाती है। ओके जी, अगर 52% रिस्पोंडेंट्स एक पार्टी को बिलोंग करते हैं तो क्या Probability है कि एक रैंडमली सिलेक्टेड जो रिस्पोंडेंट है वो दूसरी पार्टी को बिलोंग करेगा? आप सोचिएगा, पास कीजिए, देखिए मैं जवाब देने जा रहा हूं। अगर तो सिर्फ दो ही पार्टीज हों तो फिर ये Probability होगी ए, अगर दो से ज्यादा हैं तो हमें हमें नहीं पता कौन सी होगी। मैं बार बार कह रहा हूं कि प्लीज अगर आपने मैक्सिमम लेना है तो पॉज कीजिए और इसको सोचिए। सैंपल स्पेस क्या होती है? Set of all possible outcomes. किसी के दो बच्चे हैं, एक बच्चा है, आपसे कहा जाए गेस करो तो आप कहोगे या मेल है या फीमेल है। किसी के दो किड्स हैं तो male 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 female female male female female, तो ये बेसिकली सैंपल स्पेस होती है और जो उसका पर्टिकुलर सबसेट होता है वो आपके पास इवेंट होता है। तो कॉम्प्लीमेंट क्या होता है कि अगर ए हुआ है तो बी नहीं होगा। तो आप देखिए, तो अगर दोनों फीमेल नहीं थी तो इसका मतलब है या उसके दोनों मेल बेबी हैं या एक फीमेल एक मेल है, एक मेल फीमेल है, तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। यहाँ पे अब एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आ रहा है, इंडिपेंडेंस। मैं बहुत सिंपल टर्म्स में बता दूं, अगर पास्ट इंफॉर्मेशन या गिवन इंफॉर्मेशन आपको इवेंट को गेस करने के लिए यूजफुल हो, जो करंट इवेंट होने जा रहा है, तो प्रोसेस जो है वो डिपेंडेंट है, अदरवाइज वो इंडिपेंडेंट है। यानी कि अगर आपको ये पता हो एक चीज का और आपका गेस बेहतर हो जाए और उस बंदे को से जिसको पिछले चीज का नहीं पता था तो आपका गेस बेहतर हो गया, आपकी Probability बेहतर है, तो it's it's dependent. तो आप देखिए, तो आउटकम ऑफ टू, अभी हमने देखा कि 10 हेड्स आए, 11वें पे हेड आएगा या टेल आएगी आप नहीं बता सकते, तो वो इंडिपेंडेंट है। और अगर आपको वो इंफॉर्मेशन यूजफुल हो जाए तो आपके पास वो जो है वो डिपेंडेंट है। और इसको हम अभी अगली पार्ट में जाके इसी वीडियो में देख रहे हैं कि अगर विद रिप्लेसमेंट कर रहे हैं तो इंडिपेंडेंट है और सैम्पलिंग विदाउट रिप्लेसमेंट करेंगे तो वो डिपेंडेंट होगी। क्यों होगी अभी थोड़ी देर में आ जाती है बात। तो बेसिकली आपके पास जो है रेस की बेस पे लोगों का प्रेफरेंस कि वो gun for self defence support करते हैं या नहीं करते, तो ये Probability वेरी करती है कि आपकी रेस क्या है। तो such phenomenas are dependent, please read it and go through it.
If A occurs given that B is true, तो अब देखिए मैं यही बात कर रहा था कि अगर आपके पास ए और बी की इंफॉर्मेशन होने के बावजूद भी आपके पास जो है वो एक बंदा जिसको पता था कि बी हो चुका है उसकी probability of A given B और एक जिसको बी के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं गिवन, तो दोनों सेम रहती हैं, तो ये बेसिकली क्या है, प्रोसेस क्या है, इंडिपेंडेंट है। अगर ये इससे इक्वल नहीं हो तो प्रोसेस डिपेंडेंट है। तो ये आपके पास चूंकि रेस पे डिपेंड करता है कि आप गन लॉबी को सपोर्ट करते हैं या नहीं, तो इसलिए ये डिपेंडेंट है। Okay, read this and get it. अगर दोनों इवेंट्स इंडिपेंडेंट हों तो probability of A and B किसके इक्वल हो जाती है, probability of A into probability of B. कि अगर पहला मेल बेबी था तो दूसरा मेल बेबी इंडिपेंडेंट, तो probability of A into probability of B one by two into one by two. Female female है, मेल फीमेल है, मेल फीमेल फीमेल मेल है, तो ये इंडिपेंडेंट है, तो प्रोबेबिलिटीज आपस में मल्टीप्लाई हो जाती हैं। और अगर दो से ज्यादा इवेंट्स होंगे कि पहले कॉइन टॉस किया तो हेड आने की Probability वन बाई टू, दूसरे पे वन बाई टू, तीसरे पे वन बाई टू, तो one by two into one by two into one by two, तो one by eight will be the probability कि तीन दफा हेड आए, क्योंकि ये प्रोसेस इंडिपेंडेंट है। यहां पे देखिए तो 25% रफली लोग जो है वो इंश्योर्ड नहीं हैं। तो अगर दो लोग हम रेंडमली सिलेक्ट कर लें, रेंडम का मतलब है कि इंडिपेंडेंटली सिलेक्ट हों और दोनों के दोनों अनइंश्योर्ड हों, तो हमने कहा कि अगर प्रोसेस इंडिपेंडेंट होगा तो दोनों के दोनों अन, के अनइंश्योर्ड होने की Probability क्या हो जाएगी, ए नहीं हो सकता क्योंकि Probability ग्रेटर देन 1 है। तो 0.255 is the probability कि person A is insured, 0.255 is the probability that person B is insured. तो चूंकि वो दोनों रैंडमली सिलेक्ट हुए हैं, कोई कहीं से हो गया कोई कहीं से हो गया, तो दोनों का अनइंश्योर्ड होना एक दूसरे से लिंक नहीं है, तो ये क्या होगा, 0.255 स्क्वायर हो जाएगा। तो B should be the answer. Do the sum of two disjoint events always add up to 1? पास कीजिए, सोचिए, मैं जवाब देने जा रहा हूं। चूंकि दो से ज्यादा डिसजॉइंट इवेंट्स भी हो सकते हैं, सो इसलिए ये सही नहीं है। क्या sum of two complementary events जो है वो ऑलवेज Probability 1 हो जाएगी? यस, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट का मतलब ये है कि अगर मैंने लूडो का डाइस रोल की है तो वो बेसिकली 6 आने की Probability है वन बाई सिक्स और 6 ना आने की Probability क्या है, वो कॉम्प्लीमेंट है फाइव बाई सिक्स। तो जो आपका इवेंट है वर्सेस जो नॉन है, तो ये दो जब कॉम्प्लीमेंट्री होगा तो ये हमेशा 1 होगी। ओके, पुटिंग एवरीथिंग टुगेदर, अगर आपके पास पाँच लोग हमने सिलेक्ट कर लिए, हम ये कैलकुलेट करना चाहते हैं कि उनमें से at least one is not insured, one is uninsured या not insured. तो वन का मतलब यह है कि या वन अनइंश्योर्ड है या टू अनइंश्योर्ड है या थ्री या फोर या फाइव। तो this is always read as at least one. अब देखिए आपके पास probability of zero plus probability of one plus probability of two plus probability of three plus four plus five equal to one है। तो इसका मतलब है अगर मैं इस चीज को देख लूँ, अगर ये जीरो भी शामिल करने से इन सबको ऐड करने से वन थी, तो अगर मैं वन माइनस जीरो कर दूँ Probability ऑफ जीरो, तो वो यही वाली चीज आ जाएगी। तो इसलिए इस चीज को इस तरह से हम कैलकुलेट किया करते हैं कि आपके पास जो है वो one minus none insured zero, none uninsured, none uninsured, तो कितने लोग हैं? पांच, पांचों के पांचों इंश्योर्ड हों, तो इंश्योर्ड होने की Probability क्या है? जो वन माइनस अनइंश्योर्ड की है। तो ये आपके पास जो रिजल्ट आ जाएगा वो वन माइनस ये पॉइंट टू फाइव फाइव थी इंश्योर होने की, अनइंश्योर्ड की, तो one minus point two five five insured होने की, पांचों के पांचों इंश्योर्ड हैं। सोचिएगा, कोई सवाल हो तो कमेंट कर दीजिएगा, I will try to respond. One minus probability of none calculate कीजिएगा, इसको सोचिए, वर्कआउट कीजिए and then see what's the answer. उसके बाद इसको कैलकुलेट कीजिए। कंडीशनल Probability, तो इस लिहाज से अभी तक की हमारी जो वीडियो है उसमें हमने Probability के कॉन्सेप्ट को, डिसजॉइंट को, इंडिपेंडेंस डिपेंडेंस को देखा है। अब हम कंडीशनल Probability देख रहे हैं। थोड़ी सी मैं स्पीड अप हो रहा हूं, आप उसको देख लीजिएगा। ये आपके पास जो है तीन तरह की ट्रीटमेंट है और री-, रिलैप्स का मतलब होता है कि एक चीज का जो है वो रिकवर होने के बाद थोड़ा सा दोबारा से आ जाना। तो रिलैप्स, नो रिलैप्स, तो तीन तरह की ट्रीटमेंट हुई। तो एक प्लेसिबो मींस कि किसी को कुछ नहीं दी गई, मॉडरेट लेवल और ज़्यादा लेवल। तो ये डेटा है, सोचिएगा आपके पास जो है वो what is the probability patient did not relapse, तो not relapse होने के चांसेस क्या हैं, 24 आउट ऑफ 74, 72, तो पेशेंट did not relapse. तो ये basically what is probability that patient relapse, तो 48 बाई 72, और what is the probability that patient received the antidepressant and relapse, तो यहाँ पे बात ये हो रही है कि उसने पहले वाली ट्रीटमेंट ली, ये, ये पहले वाली जो चीज़ है ये एंटी डिप्रेसेंट है, पिछली वो वीडियो में पॉज करके जरा स्लाइड को गौर से पढ़िएगा, और रिलैप्स भी हुआ, तो वो कितने लोग हैं, 10, out of 72, तो ये बेसिकली 10 बाई 72। अब अगला सवाल जरा डिफरेंट है, ये कंडीशनल Probability है। Probability of A given B किसके इक्वल होती है? Probability of A intersection B divided by probability of B। वो क्या है कि what is Probability कि जी person is relapse given that उसको एंटी डिप्रेसेंट दिया गया था। तो आप देखिए तो relapse and anti depressant 10 out of 72 और एंटी वो उसको एंटी डिप्रेसेंट थी तो टोटल 24, तो 24 आउट ऑफ 72, तो ये 72 72 कैंसिल हो जाएगा। तो ये आपके पास this is one way. The other way जो आपके जहनों में आ रहा है उसको भी अभी हम देख लेते हैं कि आपके पास जब हमें ये कह दिया गया कि गिवन that कि एंटी डिप्रेसेंट था तो इसका मतलब सैंपल साइज आपकी कम रह गई है, आप इसका मतलब बाकी सारे चीजें तो खत्म हो गई, तो अब आपको जो एंटी डिप्रेसेंट थी वो फर्स्ट रो रह गई है, तो उसमें से रिलैप्स हुआ या नहीं हुआ, तो 10 आउट ऑफ 24, तो ये एक उसको वे आउट ये है। अच्छा जी, रिलैप्स हुआ गिवन that के सेकंड लेवल ट्रीटमेंट थी 0.75 प्लेसिबो, तो आप देखिए तो रिलैप्स इन दोनों केसेस में मोर और लेस वेरी नियर है, लेकिन इस केस में जो है वो Probability as compare to these two कम है। ये फिर इन्फ्रेंशियल स्टेटिस्टिक्स में जाके हम चीजें चेक करेंगे। तो ये आपके पास एंटी डिप्रेसेंट, ये आप जरा चेक करते रहिएगा। अच्छा जी, तो दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं, अगर उनकी प्रो, प्रो, अगर वो इंडिपेंडेंट हैं तो उनके जो है Probability सिंपली उनकी प्रोडक्ट के इक्वल हो जाती है। तो Probability of A and B is equal to Probability of, और ये अभी अभी हमने ये देखा था Probability of A given B किसके इक्वल आया था, Probability of A intersection B divided by Probability of B, तो उसी इक्वेशन को इस फॉर्म में भी हम लिख सकते हैं। ओके फाइन, तो यहाँ पे आपको एक ये पूछा गया कि स्टेटिस्टिक्स का course social sciences, non social sciences, male female, तो क्या चांसेस हैं कि जी वो उसने सोशल साइंस मेजर लिया है तो सिक्सटी बाई हंड्रेड, क्या चांसेस हैं कि जी वो जो है वो आपके पास फीमेल है और उसने जो है स्टैट्स ली है तो वो आपके पास thirty out of hundred divided by sixty out of hundred, तो थर्टी बाई सिक्सटी, तो दोनों Probability सेम रहती हैं। तो ये basically Probability social science given that female is equal to Probability of social science, तो फिनोमेना इंडिपेंडेंट है। तो अगर Probability of A given B Probability of A के इक्वल होगी तो events are said to be independent. Dependent क्या होते हैं अभी थोड़ी देर में बात होने जा रही है। तो ये आपके पास ये अभी हमने इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, अगर इंडिपेंडेंट है तो वो कैंसिल हो जाता है एंड then this is. अच्छा जी, एक आपके पास डेटा लिया गया जिसमें जो है वो एक सिनेरियो बना कि जिन लोगों को कैंसर है, एक सेकंड, कि आपके पास जो टेस्टिंग होती है, टेस्टिंग में ये, ये बात इंपॉर्टेंट है, इसको समझिएगा। अगले पाँच की मिनट में मैं इस वीडियो को ख़त्म करूंगा कि आपके पास कैंसर होना आप लैब से जाके टेस्ट करवाते हैं कुछ सिम्टम्स की बेस पे, तो आपका टेस्ट पॉजिटिव आए, हो सकता है आपको कैंसर ना हो, आपका टेस्ट नेगेटिव आए, हो सकता है आपको कैंसर हो। तो जो कैंसर को गलत रिजल्ट होता है उसको हम फॉल्स पॉजिटिव या फॉल्स नेगेटिव बोलते हैं। तो अब ये जो ब्रेस्ट कैंसर की बात हो रही है तो 0.017 is probability that a patient has a cancer, 0.987 के randomly person has no cancer. Positive आने के चांसेस 0.78 हैं, नेगेटिव आने के 0.22 हैं। इससे पिछली स्लाइड को जरूर दोबारा से देखिएगा। नो कैंसर हो फिर भी 10% ऐसे लोग हैं जिनका टेस्ट पॉजिटिव आ जाएगा और नेगेटिव 90% का आएगा। तो इसलिए सिंपल टेस्ट पे हम रिलाई नहीं कर सकते, कभी भी कोई टेस्ट 100% एक्यूरेट नहीं होता। तो अब आपको what is probability person has cancer given that test was positive, तो इसका मतलब हमें ये बता दिया गया कि पर्सन का टेस्ट पॉजिटिव हुआ है तो या ये कंडीशन है या आपके पास ये कंडीशन है। तो आपके पास कैंसर हो एंड पॉजिटिव, तो ये आपके पास किसके इक्वल है, equal to probability of C and positive divided by probability of positive. तो ये आप कैलकुलेट कर सकते हैं। सी एंड पॉजिटिव क्या चीज है, 0.0133, और Probability ऑफ पॉजिटिव क्या है, तो 0.0133, और ये भी Probability ऑफ पॉजिटिव है। तो इसलिए इसको आप जब कैलकुलेट करेंगे तो एक जो Probability है 12% चांसेस हैं क्या फीमेल जिसको टेस्ट पॉजिटिव था उसको कैंसर भी हो। तो अब आपके पास what is Probability कि उसको कैंसर हो, तो वो आपके पास जो है वो कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो what is probability that this women has cancer if this second mammogram also yielded a positive result. तो अब आपके पास अगेन पॉजिटिव रिजल्ट है, ठीक है, तो ये आपके पास जो है वो कैलकुलेट कैसे होगी, चेक it out, ठीक है। It's getting long, तो अभी शायद फोर स्लाइड्स मोर लेफ्ट। तो आपके पास कंडीशनल Probability, तो हमने ये देखा कि आपके पास जो है इस, इस ये बेस प्रोबेबिलिटीज भी कहते हैं, और अगर दो से ज़्यादा इवेंट हो तो इस फॉर्म में कैलकुलेट हो जाता है। मैं यहाँ पे इसको इससे ज़्यादा प्रोलॉन्ग नहीं करता। इस स्लाइड को पहले रीड कीजिएगा, मैं इस वक्त इसको स्किप कर रहा हूँ, आप पॉज करके रीड कर लीजिए। ग्रुप, तो अब आप देखिए तो आपके पास जो है ये वही बेसिकली जस्ट लाइक कोविड तरह की चीज़ कह लें कि आपको जो है वो आपको कोविड की सिम्टम्स हैं, आप कोविड है आपको और आप कोविड से रिकवर हो गए हैं, तो टोटल Probability वन होगी ग्रुप वन को अगर आप ऐड करें। तो अब आपको सिम्टम्स हैं और टेस्ट पॉजिटिव आ जाए या आप नेगेटिव आ जाए, आप इन्फेक्टेड हैं टेस्ट पॉजिटिव आ जाए या नेगेटिव आ जाए, आप रिकवर्ड हैं इवन then test आपका पॉजिटिव आ जाए या नेगेटिव आ जाए, तो ये आप देखिए इसको तो मोर देन टू इवेंट्स हो गए, तो ये आपके पास आप इन्फेक्टेड गिवन that positive, तो पॉजिटिव की क्या चांसेस हैं, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो आप सस्पेक्टेड हो एंड पॉजिटिव आने की probability point zero three, positive point zero nine, point one zero five, तो ये सारी नीचे ऐड हो गई और दोनों जहां कॉमन है, इन्फेक्टेड है एंड पॉजिटिव आए तो point zero zero nine, zero nine nine, तो ये आप फोर्टी टू परसेंट। मैं इस पे किसी वक्त बात करूंगा, type one error, type two error, false positive, false negative पे, ठीक है। तो ये, ये बेसिकली जब हम इकोनॉमिक्स में स्केल अप करते हैं चीज़ों को, तो बाज़ औक़ात ये होता है कि वो जो स्मॉल लेवल पे एक्सपेरिमेंट किया जाता है, बाज़ औक़ात उससे जो रिजल्ट्स होते हैं वो फॉल्स पॉजिटिव होते हैं। तो अब क्या होता है, हम उसको स्केल अप कर देते हैं, पूरे नेशनल लेवल पे अप्लाई कर देते हैं, तो वो just throwing good money into bad idea will not bail, bail you out. तो मैं जस्ट, जस्ट वीडियो ख़त्म होने जा रही है, सैम्पलिंग फ्रॉम ए पॉपुलेशन। तो आप देखिए, तो अगर आपके पास विद रिप्लेसमेंट में हमने वापस कर दी चीज़, हमारे पास पाँच, तीन और दो थे, हमारे पास Probability के जी, अ, ब्लू चिप आए तो थ्री बाई टेन, हमने उसको वापस कर दिया, what is probability blue chip आए थ्री बाई टेन, हमने वापस कर दिया, what is probability blue chip आए थ्री बाई टेन, तो ये आपके पास थ्री बाई टेन ही रहेगी। आप जितनी दफ़ा विद रिप्लेसमेंट करते रहेंगे तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आपके पास, तो ये आपके पास जो है विद रिप्लेसमेंट में three by ten, three by ten, पहली चिप आपको पता हो नहीं पता हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। What is probability के first chip is orange, what is probability के सेकंड जो है ब्लू आए, तो बेसिकली ब्लू की Probability अनचेंज रहेगी क्योंकि दोबारा से वहां दस स्लाइड, दस चिप मौजूद हैं। बट विदाउट रिप्लेसमेंट में क्या होता है कि आपके पास जो है, और ये फिनोमिना इंडिपेंडेंट है, विदाउट रिप्लेसमेंट में क्या होता है कि वो चिप आपने वापस नहीं रखनी, तो what is probability कि पहली दफा ब्लू आए, जब अगर आपको ये पता चल गया ब्लू आने की Probability थ्री बाई टेन है, तो अब आपके पास एक ब्लू निकल गई तो आपके पास चिप कितनी रहेगी, नाइन। तो सेकंड टाइम ब्लू आने की Probability टू बाई नाइन है, तो Probability चेंज हो गई है, तो इसलिए ये फिनोमेना डिपेंडेंट है क्योंकि हमारी गिवन इंफॉर्मेशन हमारे लिए जो है वो उस, उसको अफेक्ट कर रही है। तो ये आपके पास पहली चिप सेकंड ब्लू हो, given that first was blue, तो विदाउट रिप्लेसमेंट में ये पॉइंट टू टू है। और आपके पास जो है what is probability drawing two blue chips in a row, तो अगर विदाउट रिप्लेसमेंट है तो आप देखिए तो इन ए रो जब आप कैलकुलेट करेंगे तो point three into point two two, तो ये पहले पिछली स्लाइड में पॉइंट थ्री ही रही थी, तो ये फिनोमेना डिपेंडेंट हो गया। तो probability of A given B is, probability of B given A is not equal to probability of B, तो ये शायद लिखने में छोटी सी गलती होगी। तो when drawings without replacement draws are not independent. याद रखिए अगर बहुत सैंपल साइज दस हजार हो, दस हजार चिप्स हो, तो फिर फर्क नहीं, बहुत ज्यादा नहीं पड़ता कि पहली दफा ब्लू चिप आने की चांसेस हैं दो हजार डिवाइडेड बाई टेन थाउजेंड और दूसरी दफा आने के चांसेस हैं one thousand nine hundred ninety nine divided by ten thousand, uh, uh, divided by nine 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 तो उसमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, तो वो विदाउट रिप्लेसमेंट या विद रिप्लेसमेंट Probability सेम रहती है। तो इसको कैलकुलेट कीजिए, बहुत ही सिंपल है। आंसर देखने से पहले चेक कीजिए क्या चीज़ है। तो रैंडम वेरिएबल वाली चीज़ हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में देखने जा रहे हैं। Thank you for watching. Maximum आपको मिलेगा अगर आप मेरे आंसर्स देखने से पहले आप उसको जो है वो कैलकुलेट करते हैं। तो इस वीडियो को आप पेज और कॉपी लेके बैठिएगा, आप इसको जस्ट जो है वो ऐसे कैजुअल वे से नहीं देखिएगा, आप इसको पेज पेन लेके साथ साथ कीजिए। Thank you for watching, take care.